ज़रा हम एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले तो रमीज़ राजा ने जब बात की कि हमें पिचेस पे बहुत काम करना है, पिचेस को बेहतर बनाना है, pakistan की पिचेस जो हैं वो सही नहीं हैं, ड्रॉप इन पिच की बात की गई और एक प्राइवेट बॉडी से जो है वो स्पॉन्सर मिला और ड्रॉप इन पिच मंगवाने की बातचीत शुरू हो गई। क्या पिचेस पे इतने कंसंट्रेशन ज़रूरी थी? क्या पिचेस ही बहुत बड़ा मसला है हमारा डॉक
अच्छा सवेरा, इसमें एक जो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ड्रॉप इन पिचेस बेसिकली जो मल्टीपर्पज़ स्टेडियम्स होते हैं, जहाँ पे फुटी हो रहा होता है, जब मेलबर्न में आपने देखा होगा, न्यूजीलैंड में आपको नज़र आती हैं, जहाँ पे फुटबॉल होना या रग्बी होनी और फिर आपका क्रिकेट सीज़न आया तो वो स्क्वायर को ऑब्वियसली मेंटेन करना मुश्किल होता है, तो वहाँ पे ड्रॉप इन पिचेस होते हैं।
उनके लिए?
लेकिन ड्रॉप इन पिचेस में आप बिहेवियर कंट्रोल कर सकते हैं पिचेस का, बाउंस कितना होगा, जो डेक है वहाँ से कितना गेंद जो है वो पेप अप होगा, कितना तेज होगा, टर्निंग ट्रैक बन सकता है। अब इसमें दो तीन प्रॉब्लम्स हैं। Idea is brilliant, ingenious idea है, लेकिन एक तो ये बहुत एक्सपेंसिव है, फिर इसकी मेंटेनेंस, फिर क्या हमारे स्टेडियम्स का इंफ्रास्ट्रक्चर ये इजाज़त देता है कि बड़ी बड़ी क्रेन्स ला के इनको डालेंगी, उठाएंगी, they are just like blocks. फिर इनकी मेंटेनेंस की जो है वो कॉस्ट कैसे होगी? वन ऑड स्पॉन्सर हो गया, दो पिचेस आपको स्पॉन्सर हो गए, क्या दो पिचेस जो हैं वो आपकी इंटायर डोमेस्टिक क्रिकेट को रिड्रेस कर सकती हैं, इश्यूज को नहीं कर सकती? सो बहुत बेहतर होगा, जो कि रमीज डेफिनेटली कोशिश भी करेंगे कि हम क्यूरेटर्स को ट्रेन the training programme करें, बाहर से क्यूरेटर्स मंगाएं और हम पिचेस जो है अपने स्क्वायर्स को रीले करें, चाहे वो नेशनल स्टेडियम कराची है, चाहे कदाफी स्टेडियम है, रावलपिंडी स्टेडियम है। अब तो खुशाइन बात है कि इस्लामाबाद में भी 2025 से पहले पहले जब जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी की वजह से जो है वहाँ पे स्टेडियम बनेगा। सो प्रैक्टिकल है या नहीं है, लेकिन I personally feel कि पिचेस बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, मेजर कंपोनेंट है, जहाँ पे आपकी गेम डेवलप होती है, आपका प्लेयर डेवलप होता है, उनकी टेक्निक डेवलप होती है, आगे गिरना या पीछे के गेंद को ना खेल सकना या सीमिंग ट्रैक्स पे एक्सपोज हो जाना लाइक इन साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड, बाउंस और सीम देखना, ऑस्ट्रेलिया की तरह बैकफुट पे खेलना। सो आपको आजकल के प्लेयर्स को, क्योंकि दुनिया भर में खेलना है, तो इनको ऑलराउंड एबिलिटी होनी चाहिए। तो पिचेस बहुत इंपॉर्टेंट है, not only pitches बल्कि आपकी जो फर्स्ट क्लास ग्राउंड है उनको आपको अपग्रेड करना है इंफ्रास्ट्रक्चरली, ताकि जो प्लेयर्स हैं उनको बहुत बड़ा यॉनिंग गैप ना लगे। एक तो हमें लगता है क्रिकेटिंग स्किल में बहुत बड़ा गैप है, जब हमारा बच्चा जो है हमारी फर्स्ट क्लास से ग्रेजुएट करता है इंटरनेशनल।
बट then डॉक, फिर सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, बट मुझे फिर ये लगता है कि अगर हम प्रायोरिटीज़ की बात करें, was this a priority before कि हम अपने स्ट्रक्चर को बेहतर करते, हम जो हमारे पास इस वक्त डोमेस्टिक स्ट्रक्चर है उस पर बेहतरी लाते। सबसे पहला इशू ही पिचेस का उठाया गया। क्या प्रायोरिटी पहले इन पिचेस को देनी चाहिए थी? ठीक है, we have got a sponsor, उस स्पॉन्सर ने खर्चा किया, pakistan क्रिकेट बोर्ड की पॉकेट से कोई खर्चा नहीं हुआ।
जी।
इवन then जब मैं प्रायोरिटीज़ की बात करती हूँ, क्या drop in pitch should have been the priority?
No, drop in pitch shouldn't have been the priority, but pitches yes, ये प्रायोरिटी नंबर 1 होना चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ। So I am very clear कि आपको नई पिचेस रिले करनी है और आपको मॉडर्न टेक्निक के साथ करनी है, मॉडर्न मेथडोलॉजी के साथ करनी है, मॉडर्न इक्विपमेंट के साथ करनी है, अंडर एक्सपर्ट हैंड्स करनी है जो स्पेशलाइज्ड, अब इसके स्पेशलिस्ट हैं। क्ले कंटेंट कितना होगा, कौन सी क्ले होगी, स्पिन कैसे होगा, बाउंस कैसे होगा, 4 दिन जो पिच है वो सस्टेन कैसे करेगी, उसकी कोर कैसी होगी, उसकी जो नीचे बेड है वो कैसी होगी। सो I personally feel के आपको वही जैसे मैंने कहा कि आपको क्यूरेटर्स इंपोर्ट करने चाहिए, बाहर से बुलाने चाहिए और फिर ट्रेन the trainer programmes करने
बिल्कुल बिल्कुल। उसके बाद फिर एक और सजेशन रमीज़ राजा साहब को दिया गया कि क्लब हाउसेस बना देने चाहिए, जो स्टेडियम्स हैं उनको क्लब हाउस बना दें, कि फिर जो पूरे स्टेडियम्स के इंफ्रास्ट्रक्चर, वेलबींग की हम बात करते हैं, छोटी छोटी जो फैसिलिटीज़, नेसेसिटीज़ हैं जो अवेलेबल नहीं है इस वक्त हमारे स्टेडियम्स में, वंस जब वो क्लब हाउस बन जाएंगे तो फिर वो स्टेडियम्स के जो भी करता धरता है वो जाने और क्लब हाउस के जो भी देख रहे हैं वो जाने, और ये जिम्मेदारी पीसीबी के ऊपर से हट जाएगी। Was that a good suggestion और उस पर सोचना चाहिए?
चाहिए। अगेन अगर आप बिजनेस मॉडल देखें तो it is quite, मतलब हम दुनिया में देख रहे हैं कि ये ऐसा होता है, किया ओवल है, ब्रांड हुई होती हैं ग्राउंड्स, लेकिन क्या हमारी ग्राउंड्स का लेवल वो है?
यस।
क्या हम पहले इनको इंफ्रास्ट्रक्चरली बेहतर करके और उसके बाद इसकी कमर्शियल वायबिलिटी देखें? क्लब हाउसेज बनाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या हमारा कल्चर अभी डेवलप हुआ है? क्या हम इवॉल्व हुए हैं? जितनी भी काउंटीज हैं वो अपने क्लब हाउसेज के सब्सक्रिप्शन पे चल रही होती हैं। क्या ये यहाँ पे मॉडल जो है, क्योंकि आपको ये भी देखना पड़ता है ना, आपको इंडिविजुअलाइज्ड ऑप्टिमाइज्ड मॉडल्स चाहिए होते हैं जो आपकी एनवायरनमेंट के लिहाज से वायबल हो। क्या ये कमर्शियली वायबल होगा? स्पॉन्सर आएगा तो क्यों आएगा? उसकी मोनेटाइजेशन कैसे होगी? उसकी अगर जब तक रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का मॉडल उसका बेहतर नहीं होगा वो अट्रैक्ट नहीं होगा। क्या हमारी ग्राउंड्स इस वक्त इस कंडीशन में हैं? हमारे यहाँ तो ये भी इशू है कि अब जो मॉडर्न प्रोडक्शन और प्रोडक्शन क्रू है, और इनके तो आर्चेज ऐसे बने हुए हैं इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद के, जहाँ पे जो आजकल की प्रोडक्शन है वो इम्पॉसिबल हो जाती है, उसके एंगल्स ही आप नहीं बना पाते हैं।
बिल्कुल।
सो बहुत डीप एक चीज़ है और शायद पहले हमें ये स्टेप 3 और 4 होना चाहिए, पहले हमें स्टेप 1 और 2 पहले कंप्लीट करना चाहिए।
बट हाँ, बट डॉक, आप मॉडल अडॉप्ट करने की बात कर रहे हैं कि उसकी सारी फीजिबिलिटी निकाली जाए। हम तो यूं करके मॉडल अडॉप्ट कर लेते हैं। हमने ऑस्ट्रेलिया से इतना हमें इंस्पायर हुए और इतना हमने इतना फोकस किया ऑस्ट्रेलियन सिस्टम पे या ऑस्ट्रेलियन डोमेस्टिक सिस्टम पे कि हमने अपने सारे डिपार्टमेंट्स को जो है वो इधर से उधर कर दिया। जो डिपार्टमेंट्स मदद कर रहे थे प्लेयर्स लाने के लिए, उन डिपार्टमेंट्स को जो है वो बंद करके पिछले जो टेन्योर था उस पिछले टेन्योर में वो सारे डिपार्टमेंट्स बंद हुए और हम रीजन्स पे आ गए। तो आपको ये लगता है कि हम तो मॉडल्स बहुत तेज़ी से अडॉप्ट कर लेते हैं दुनिया भर के विदाउट इवन थिंकिंग कि क्या हमारे सिस्टम में वो मॉडल्स चलेंगे कि नहीं?
ये सवेरा, कट एंड पेस्ट करना तो बहुत आसान है, उसको इफेक्टिव बनाना और उसको रिजल्ट ओरिएंटेड बनाना वो मुश्किल है। अभी आपने बात की 6 टीम्स की, रीजनल टीम्स की, अ ब्रिलियंट आइडिया, दुनिया भर में ऐसा होता है।
ठीक है।
लेकिन क्या एक तो हमारी जो पॉपुलेशन है वो 6 टीम्स में उसकी खपत होती थी? नहीं होती थी। 8 होनी चाहिए थी या 10 होनी चाहिए थी, without compromising quality over quantity. उसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट चीज थी, क्या आपने सेमी ऑटोनमस या इंडिपेंडेंट किया? आप तो सेंट्रली कंट्रोल्ड पीसीबी करता है। जब तक रीजन्स जो है वो फाइनेंशियली एक उनका प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं होगा, उनके पास जो है उनके ऑफिस स्ट्रक्चर्स प्रॉपर नहीं होंगे, उनका मार्केटिंग विंग नहीं होगा, ऑपरेशंस, फाइनेंस, सेल्स नहीं होगी, तो वो कैसे सेल्फ सफिशिएंट होंगे? जब तक आप सेल्फ सफिशिएंट नहीं होंगे तो आप कैसे प्लेयर्स को अभी उनकी निगहदाश्त कर पाएंगे? सो हमने शायद एक नी जर्क रिएक्शन में डिपार्टमेंट्स एकदम बंद कर दिए। शायद पैरेलली अगर हम रन करते और इस स्ट्रक्चर को हम ज़्यादा बेहतर तरीके से फाइनेंशियली वायबल बनाते तो ये कामयाब होता।